Hey guys, welcome back to my channel Shine with Nikhil में। तो आप सब कैसे हैं? आशा करता हूं कि आप सब अच्छे होंगे, घर पे होंगे और अच्छे से पढ़ाई कर रहे होंगे। एग्जाम्स की डेट आ, डेट आने वाली है और बता दिया गया है कि किस तरह से एग्जाम लिया जाएगा। तो मैं चाहता हूं कि आप लोगों को मैं पॉइंट्स वाइज तो ऐसे ही बता ही रहा था, तो इससे वन लाइनर भी आपके तैयार हो जा रहा है और ये ऑब्जेक्टिव्स में आपको बहुत ही हेल्पफुल होगा। तो मैं चाहता हूं कि आप इसे अच्छे से ध्यान से और नोट्स बनाएं, ठीक है। तो आइए आज हम देखते हैं इतिहास लेखन अरबी परंपरा। अब इतिहास लेखन में हमारे देश में अरबी परंपरा कैसी थी और अरब के लोगों ने हमारे इतिहास लेखन में क्या सहायता की और उन लोगों ने कैसे इतिहास को लिखा, हम जानेंगे, ठीक है। तो आइए, अरब व्यापारियों तथा लेखकों के विवरण से हमें पूर्व मध्यकालीन भारत के समाज एवं संस्कृति के विषय में जानकारी होती है। अब अरब व्यापारियों तथा लेखकों से हमारे पूर्व मध्यकालीन भारत के बारे में तथा समाज और संस्कृति के बारे में जानकारी मिलती है। तो अरब व्यापारियों ने किस चीज़ पे ज़्यादा ध्यान दिया? तो अरब व्यापारियों ने समाज और संस्कृति के बारे में ध्यान दिया मध्यकालीन भारत में, ठीक है। दूसरा पॉइंट, ऐसे लेखकों में अल बरूनी का नाम सर्वप्रसिद्ध है। अब ऐसे लेखकों में किसका नाम सर्वप्रसिद्ध है? अल बरूनी। उसका जन्म कब हुआ था? 1973 ईस्वी में हुआ था। कहाँ पे हुआ था? ख्वारिज्म खीवा में हुआ था। उसका पूरा नाम अबू रेहान मोहम्मद इब्न अहमद अल बरूनी था। अब इसका नाम, पूरा नाम क्या था? अबू रहमान मोहम्मद इब्न अहमद अल बरूनी था। इतना बड़ा नाम तो हमको लगता है कि आज, आज के ज़माने में किसी का नहीं होता होगा, क्योंकि बोलते बोलते ही थक जाएंगे या फिर भूल ही जाएंगे। थोड़ा सा जोक्स क्रैक करना हो, हंसी नहीं भी आए तो भी हंसिए। <laughs> प्रारंभ में उसने साहित्य तथा विज्ञान का अध्ययन किया एवं इन, अ, विधाओं में निपुण हासिल की। अब अलबरूनी जो था वो बहुत ही ज्ञानी व्यक्ति था। उसने प्रारंभ से ही साहित्य और विज्ञान के ऊपर बहुत ही ध्यान किया और आगे हम देखेंगे कि कैसे अलबरूनी ने हर एक फील्ड में महारत हासिल कर दी और उसने भारत में कैसे आया और उसने इतिहास लेखन में क्या-क्या योगदान दिया, अब हम देखेंगे, ठीक है। क्योंकि अरब लेखन में वही एक ऐसा इतिहासकार था जिसने, अ, सारे फील्डों में अपना योगदान दिया। ऐसा नहीं कि कोई भी एक फील्ड में, उसने सारे फील्ड में योगदान दिया। तो हमें, अ, मेन अलबरूनी के बारे में ही जानना है कि वो उन्होंने कैसे, अ, इतिहास लेखन को प्रारंभ किया। वह महमूद गजनवी का समकालीन था। वो किसका समकालीन था? तो महमूद गजनवी का। उसने संस्कृत भाषा सीखी और भारत की सभ्यता एवं संस्कृति को पूर्ण रूप से जानने का प्रयत्न किया। उसने अपने आप को काफी दक्ष बना लिया। अब मैंने आपको क्या बताया था अभी कि, अ, गज-, अ, अलबरूनी जो था वो संस्कृत भाषा भी सीखा। अब संस्कृत भाषा क्यों सीखा, इसके पीछे क्या रीजन था? अब जिस देश के आप जिस देश में घूमने जाएँगे तो वहाँ के अगर आप भाषा सीख लेंगे तो वहाँ की चीज़ों को आपको जानने और समझने में बहुत ही सहायता मिलेगी। उसी इसी पर के लिए अलबरूनी ने संस्कृत भाषा सीखी ताकि वो भारत की सभ्यता और संस्कृति को अच्छे से जान सके और भारत का इतिहास लिख सके बढ़िया से, ठीक है। उसने अपने ग्रंथ तहकीकात उल हिंद में भारत का बहुत तर्कसंगत और पूर्ण वर्णन लिखा है। अब अलबरूनी की पुस्तक क्या नाम है? तहकीकात उल हिंद, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है, ये पूछ भी सकता है एग्जाम में कि अलबरूनी की पुस्तक की नाम, पुस्तक का नाम क्या था, और चार ऑप्शन दे देगा, उसमें से आपको तहकीकात उल हिंद देगा तो आपको उसको टिक करना है, ठीक है। उसने वर्णन में धार्मिक पक्षपात बिल्कुल नहीं है। उसने बड़े धैर्य से भारत, भारतीय समाज और संस्कृति को जानने का प्रयत्न किया। अब उसने क्या किया, आ, भारत में जो अपने आ, आ, क्या कैसे कैसे इतिहास को बढ़ा उसके बारे में जानकारी दी, और उन्होंने धार्मिक पक्षपात नहीं किया। ऐसा नहीं कि किसी एक एक धर्म के बारे में लिख दिया, ऐसा कुछ नहीं। उसने अपने नजरिए को सभी के लिए समान रखा, ठीक है। अलबरूनी ने भारतीय गणित, भौतिक रसायन शास्त्र, सृष्टि शास्त्र, ज्योतिष, भूगोल, दर्शन, धार्मिक क्रियाओं, रीति रिवाजों और सामाजिक विचारधारा का प्रशासनीय वर्णन किया है। अब आप लोगों को मैंने अभी थोड़ी देर पहले क्या बताया था, अलबरूनी ने भारत के सभी फील्ड में काम किया। देख सकते हैं गणित, भौतिक, रसायन शास्त्र, सृष्टि शास्त्र, ज्योतिष, भूगोल, दर्शन, धार्मिक क्रियाओं, रीति रिवाज और सामाजिक, उसने किसी भी फील्ड को नहीं छोड़ा और अपने इतिहास में उन, उसने सारे फील्ड के बारे में जानकारी हमें दी। अपने विवरण में वह बौद्ध धर्म का बहुत कम उल्लेख करता है। अब उसने अपने विवरण में बौद्ध धर्म का बहुत कम उल्लेख किया, ठीक है। हिंदू समाज में प्रचलित वर्ण व्यवस्था का उल्लेख भी वह करता है तथा बताता है कि ब्राह्मणों को समाज में सबसे अधिक प्रतिष्ठित स्थान प्राप्त था। अब उसने क्या बताया कि हिंदू समाज के प्रचलित वर्ण व्यवस्था का उल्लेख भी वह करता है कि भारत में कैसे वर्ण व्यवस्था थी, और हमें पता है कि हमें वर्ण व्यवस्था के बारे में सबसे पहले ऋग्वेद वैदिक सभ्यता में ही पता चला है, ऋग्वैदिक काल से ही, है ना, उसमें ही हमें वर्ण व्यवस्था की अच्छे से जानकारी प्राप्त हुई है और उसी के बारे में उसने वर्ण व्यवस्था के बारे में अलबरूनी ने चर्चा किया है, है ना। आधुनिक इतिहासकार काल विशेष से संबंध रखने वाली साहित्यिक तथा पुरातात्विक सभी सामग्रियों का उपयोग करके सही चित्र प्रस्तुत करने का प्रयत्न करता है। अब यहाँ बताया गया है कि आधुनिक इतिहासकार जो हमारे देश में आए, उन्होंने इतिहास को कैसे देखा, साहित्य तथा पुरातात्विक सभी सामग्रियों का, सभी सामग्रियों का उपयोग किया। किसका किसका ज्यादा उपयोग किया, पुरातात्विक मतलब पुराने तत्वों का उपयोग किया, और साहित्यिक जो पुस्तक थे, साहित्य थे, उनका उपयोग करके इतिहास लेखन का प्रयास किया, ठीक है।
साहित्यिक स्रोतों का उपयोग करते समय वह उस विचारधारा का ध्यान रखता है जिससे प्रेरित होकर लेखक ने अपने ग्रंथ की रचना की। अब जब वो लिखता है इतिहास का इतिहास, तो उसने सबसे ज्यादा किसमें ध्यान देता है? साहित्य स्रोतों पे ध्यान देता है और उसकी विचारधारा को ही अपने पुस्तक में लिखता है। ठीक है, ये एक इतिहास लिखने की तरीका है, परंपरा है, और वही चीज हम देख रहे हैं। सत्य सच्चा इतिहासकार अतीत का वर्णन करते समय उस वर्णन पर आधुनिक संकल्पनाओं को थोपने का प्रयत्न नहीं करता। अब जो सच्चा इतिहासकार होता है, जो ओरिजिनल इतिहासकार होता है, वो किसी भी इतिहास के चीज, इतिहास की चीजों को थोपने का प्रयास नहीं करता। वो अपने इंपॉर्टेंट जो भी पॉइंट्स होते हैं उनको ही लिखने का प्रयास करता है। ठीक है, आधुनिक इतिहासकार अतीत की विचारधारा का ध्यान रखकर अपने मन में उस काल का परिवेश तैयार करता है और उपलब्ध साक्ष्य के आधार पर उस परिवेश के अनुरूप तत्कालीन समाज चित्र प्रस्तुत करता है। अब उस क्या बताया गया है, इतिहासकार अतीत का विचारधारा का ध्यान रखता है, ठीक है, और अपने मन में वही बातों को रखकर ही वो इतिहास लिखना प्रारंभ करता है और उपलब्ध जो साक्ष्य के आधार पर उस परिवेश के अनुरूप तत्कालीन समाज का चित्रण प्रस्तुत करता है। और जो उस समय जो साक्ष्य मिलते हैं जिसे वो प्राप्त करता है, उसी के अनुसार वो इतिहास लिखने का प्रयास करता है। तो मैं आशा करता हूं कि आपको मेरे वीडियो समझ में आ रहे होंगे और ये भी टॉपिक मुझे लग रहा है कि आप लोगों को समझ में आ गया होगा। और मैं वन लाइनर इसीलिए बताता हूँ, पॉइंट्स वाइज इसीलिए बताता हूँ ताकि आपको एमसीक्यू में हेल्प मिले और आपको कंपटीशन एग्जाम में भी आपको किसी भी चीज़ को समझने में दिक्कत ना हो। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो उसे please like share and subscribe करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें जो भी हिस्ट्री की तैयारी कर रहे हैं, चाहे जो कंपटीशन की भी तैयारी कर रहे हैं उनके के साथ शेयर करें। और मैं कुछ दिनों में UGC_NET का सिलेबस के साथ उसके सारे टॉपिकों को भी टॉपिक का भी वीडियो लाऊंगा और नेट की तैयारी करेंगे। ठीक है, तो थैंक यू।